Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So Madhya Pradesh state में प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है। प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा मीन्स varg 3 के जो टीचर होते हैं उनके लिए। अगर आप मध्य प्रदेश स्टेट में varg 3 के शिक्षक बनना चाहते हैं, टीचर बनना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको TET examination, teacher eligibility test qualify करना होता है, क्लियर करना होता है। सो, यहाँ पर प्राइमरी स्कूल के टीचर बनने के लिए जो एलिजिबिलिटी टेस्ट है उसका नोटिफिकेशन रिलीज हो गया है। ये आपके ऑनलाइन अप्लाई करना होगा इसके लिए, और एप्लीकेशन आपके 1 अक्टूबर से 15 अक्टूबर तक चलेंगे। 15 दिन के लिए यहाँ पर आपके एप्लीकेशन चलेंगे। एंड करेक्शन विंडो भी आपकी 1 अक्टूबर से लेकर के 20 अक्टूबर तक करेक्शन विंडो ओपन रहेगी। तो ये डेट आप याद रखिएगा, अप्लाई करने की डेट एंड करेक्शन, क्योंकि अगर आपके फॉर्म में बाय मिस्टेक कोई, अ, मिस्टेक हो जाती है और आप उसको करेक्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए करेक्शन विंडो ओपन होती है। उस टाइमिंग में अगर आप कर लेते हैं, उन डेट में अगर आप करते हैं तो ठीक है, उसके बाद आपको कोई भी करेक्शन करने का मौका नहीं मिलता है। तो ये डेट आप याद रखिएगा। अब आपका ये जो एग्जामिनेशन है ये आपका टेंटेटिव डेट यहाँ पर टेंथ ऑफ नवंबर 2024 से स्टार्ट हो जाएंगे। 10 नवंबर 2024 से आपके स्टार्ट होंगे एंड ये आपका एग्जाम 2 शिफ्ट में रहेगा। फर्स्ट शिफ्ट आपकी मॉर्निंग रहेगी, सेकंड आपका नून में रहेगा। तो मॉर्निंग की जो शिफ्ट है, रिपोर्टिंग टाइम आपका 7 से 8 है, मींस आपको 7 से 8 के बीच में आपके जो एग्जाम सेंटर है वहां पर आपको पहुंचना होगा अगर आप मॉर्निंग शिफ्ट में हैं। अगर आप नून शिफ्ट में हैं तो 12:30 से 1:30 बजे के बीच आपको पहुंचना होगा। उसके बाद यहाँ पर जो आपका एग्जाम का टाइम दिया गया है, ये सुबह का जो रहेगा वो 9 से 11:30 है, 2.5 घंटे, और नून में आपका 2:30 से 5 बजे तक रहेगा। ठीक है, सो 2.5 घंटे का टाइमिंग है। प्राथमिक शिक्षक के लिए संयुक्त पात्रता परीक्षा की वैधता आजीवन रहेगी। अगर हम इसकी वैलिडिटी की बात करें तो लाइफ टाइम इसकी वैलिडिटी है। एंड प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा वर्ष 2020 में पात्र अभ्यर्थियों को पुनः पात्रता परीक्षा में सम्मिलित होने की आवश्यकता नहीं है। जो 2020 में, अ, कर चुके हैं उनको फिर से यहाँ पर अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। शिक्षक के रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु विभाग द्वारा विज्ञापन जारी कर चयन परीक्षा आयोजित की जाएगी। ओके, अब एग्जाम सेंटर देखिए तो यहाँ पर जो आपके एग्जाम सेंटर रहेंगे ना वो एमपी में है तो एमपी स्टेट में ही रहने वाले हैं। इसमें आपका बालाघाट, भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर, खंडवा, नीमच, रतलाम, रीवा, सागर, सतना, सीधी, उज्जैन, ये आपके एग्जामिनेशन सेंटर रहेंगे। इसके बाद आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया देखेंगे तो परीक्षा की विस्तृत नियम पुस्तिका ये डिटेल में अपलोड है, तो मैं आपको इस पर भी आपको डिटेल प्रोवाइड करूंगी।
अप्लाई करने के लिए www.esb.mponline.gov.in की वेबसाइट पर जाकर के आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको फीस पे करनी होगी। तो केवल मध्य प्रदेश के जो मूल निवासी कैंडिडेट हैं, S C, S T, O B C and E W S candidate, P W D candidate, इनके लिए ढाई सौ रुपये रहेगी। बाकी अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फीस पे करनी होगी। ठीक है, आज मध्य प्रदेश के ही जो रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट हैं उन्हीं को यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया गया है। ऑनलाइन आवेदन एमपी ऑनलाइन पोर्टल का जो शुल्क है वो आपका साठ रुपये रहेगा और अतिरिक्त रजिस्टर्ड सिटीजन यूजर माध्यम से लॉगिन फॉर्म पर पोर्टल शुल्क बीस रुपये रहेगा। अब इसमें अभ्यर्थी का आधार पंजीयन होना जरूरी है। मंडल द्वारा आयोजित परीक्षाओं में मूल फोटो युक्त पहचान पत्र लाना जरूरी रहेगा। तो यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस आपके दिए गए हैं जिसमें आपको डिटेल में जो रूल बुक है उसमें बताया गया है। चलिए अब इसके बारे में हम डिटेल देखेंगे। क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें, एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, तो यहाँ प्राथमिक शिक्षक भर्ती नियम 2018 के अनुसार यहाँ पर जो अनिवार्य योग्यता है उसमें कम से कम 50% मार्क्स के साथ आपका ट्वेल्थ पास हो या ट्वेल्थ के इक्विवेलेंट जो कोर्सेज गवर्नमेंट ने रखे हैं वो हो, तथा प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्ष का जो डिप्लोमा होता है डीएलएड वगैरह ये आपने किया हुआ हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो मिनिमम परसेंटेज 45, 45% से अगर आपने ट्वेल्थ किया है, आपके ट्वेल्थ में 50% नहीं है तो सेकंड रूल आप पर, सेकंड जो नियम है ये आप पर लागू होगा। ट्वेल्थ में कम से कम 45 होना चाहिए और इसके साथ ही आपने प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में दो वर्ष का डिप्लोमा हो। ठीक है, अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन नहीं है कि फिफ्टी परसेंट तो है लेकिन ये कोर्स नहीं है, तो फिफ्टी परसेंट मार्क्स अगर आपके ट्वेल्थ में है तो इसके साथ में आपका फोर वर्षीय जो बी एल एड होता है ये आपके पास होना चाहिए। ठीक है, अगर आपके पास ये भी क्वालिफिकेशन नहीं है तो कम से कम पचास प्रतिशत अंकों के साथ ट्वेल्थ होना चाहिए और इसके बाद दो वर्षीय डिप्लोमा विशेष शिक्षा में तो भी आप एलिजिबल होंगे। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन भी नहीं है तो आपने ग्रेजुएशन किया हुआ हो और प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्ष का डिप्लोमा हो या इसके समकक्ष हो तो वो कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। ये इतने सारे ऑप्शन आपके पास हैं। अगर आप ग्रेजुएशन है तो ट्वेल्थ की परसेंटेज मैटर नहीं करेगी, मायने नहीं रखेगी। ठीक है, तो ये यहाँ पर दिया। अब दो वर्ष का जो डिप्लोमा है इसमें दिया गया है, लेकिन सभी में। अब इसमें आप देखेंगे पाँच परसेंट की छूट S C S T candidate को जो परसेंटेज यहाँ पर मांगी गई है उसमें फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन दिया गया है। संस्कृत पाठशाला के प्राथमिक शिक्षा संस्कृत के संबंध में संस्कृत साहित्य और व्याकरण आदि विषय के साथ मान्यता प्राप्त स्नातक बोर्ड से न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता होगी। इसके अतिरिक्त व्यावसायिक योग्यता में डीएलएड उत्तीर्ण होना आवश्यक होगा संस्कृत के लिए। ओके, अब देखेंगे यहाँ पर प्राथमिक शिक्षक के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स।
शिक्षक पात्रता परीक्षा में क्वालिफाई आपको अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं, यहाँ पर आप कैटेगरी देख रहे हैं S C, S T, O B C, P W D, आर्थिक रूप से कमजोर, तो आपको ये जो एग्जामिनेशन है एलिजिबिलिटी टेस्ट, इसमें कम से कम 50% लाना होगा। अगर आप अनरिजर्व्ड में आते हैं तो आपको कम से कम 60% से पास आउट होना होगा इस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करने के लिए। एज क्राइटेरिया की बात करेंगे तो यहाँ पर जो अप्लाई करने की डेट है ना, उस डेट से आपकी ये क्वालिफिकेशन जो एलिजिबिलिटी है, एज एंड क्वालिफिकेशन है, ये देखी जाएगी। तो यहाँ पर मिनिमम एंड मैक्सिमम एज के लिए कोई भी बाउंडेशन ऐसा नहीं है, ठीक है, कोई भी इस एग्जाम को दे सकता है, लेकिन क्वालिफिकेशन जो इसमें मांगी गई है ना, उस हिसाब से मिनिमम आपकी 21 तो हो ही जाएगी, क्योंकि आप ट्वेल्थ के बाद में अगर डिप्लोमा वगैरह लेते हैं या ग्रेजुएशन करने के बाद भी करते हैं तो मिनिमम तो आपकी 21 यहाँ पर मेंशन कर दी गई है, मैक्सिमम कितनी भी हो। एंड जो लास्ट ईयर में स्टडी कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसमें प्राथमिक शिक्षक की अगर हम सैलरी देखें तो न्यूनतम वेतन, अ, यहाँ पर 25,300 प्लस महंगाई भत्ता वगैरह और जो, अ, अलाउंसेज हैं वो इसमें ऐड होंगे। एग्जाम आप देखेंगे इसमें तो पात्रता परीक्षा के लिए 150 अंकों का 150 मार्क्स का यहाँ पर पेपर होगा, 150 एमसीक्यूज टाइप्स क्वेश्चन और 150 मार्क्स, 150 क्वेश्चन आएंगे एमसीक्यूज टाइप, 150 मार्क्स के आएंगे। बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से 30, सभी से 30 30 क्वेश्चंस आएंगे। लैंग्वेजेस, दो लैंग्वेजेस रहेंगी, फर्स्ट एंड सेकंड, मैथमेटिक्स और एनवायरमेंटल स्टडी। इसमें, अ, इसमें आपका रहेगा 30 30 सारे क्वेश्चंस, सो 150 क्वेश्चन 150 मार्क्स के रहेंगे। बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के प्रश्न 6 से 11 वर्ष के जो ग्रुप है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आएंगे। भाषा फर्स्ट में प्रश्न आवेदन पत्र में चुनी गई भाषा के माध्यम से प्रोफिशिएंसी पर आधारित होंगे, ठीक है। एंड भाषा टू भाषा एक से पृथक होंगे। लैंग्वेज फर्स्ट आप जब आप आवेदन पत्र में जो आप लैंग्वेज चूज करेंगे उसके बेस पर आपकी लैंग्वेज फर्स्ट हो जाएगी। लैंग्वेज सेकंड, अगर आपने हिंदी किया है तो आपकी हिंदी लैंग्वेज फर्स्ट हो गई, उसके बाद सेकंड लैंग्वेज में आप अदर चूज करेंगे, ठीक है। सो ये यहाँ पर, अ, वैकेंसी आ चुकी है। अगर आप भी एमपी स्टेट से बिलोंग कर रहे हैं, एमपी स्टेट में आप टीचर बनना चाहते हैं, प्राइमरी टीचर बनना चाहते हैं, तो आपको एग्जामिनेशन क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। और अगर आप 2020 में कर चुके हैं, 2020 में, तो उनको फिर से करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि, अ, जो इसकी वैलिडिटी है वो लाइफ टाइम है। सो आप एक बार ये एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लीजिए, उसके बाद आप हमेशा ही, अ, वैलिडिटी रहती है इसकी, आप वैलिड रहते हैं, जब भी वैकेंसीज आए आप अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। इससे रिलेटेड मैं डिटेल वीडियो भी आपको प्रोवाइड करूंगी जिसमें आपके और भी सारे पॉइंट्स को क्लियर करूंगी। Thanks for watching.